चमक्ती बंदू के चहरा छुपाने की कोशिश, ट्रकों की भीड और ट्रेक्टरों से ढूई जाती रे जो बुंदेल खंड सूखा और किसानों के खुदकुशी के बन गया पहचान उसी बुंदेल खंड में नदियां बन गई थे रेत माफियाओं के लिए सोने की खान, असलहों के बल बर डाली जा रही है डकेतियां, दिन में सर्याम हर रोज पड़ता रहा है डाका, मौरंग और बालू बन गया है, माफियाओं के लिए टकसार, सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के उड़ रही है धकजियां, मिट्टी रेत और मौरंग से उड़ रही है कानून की खिलियां, माफियाओं की टकसार, बुंदेल खंड की खान नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ हिमारी नैथानी, बुलिटिन की शिरुवात करेंगे उत्तर प्रदेश थे, उत्तर प्रदेश इन दिनों अवैद खनन का सबसे बड़ा अड़ा बन गया है, यहां बुंदेल खंड में धडलने से अवैद खनन का काम जारी है, हैरानी की ब बता दें कि सम्मूचे प्रदेश में किसी भी करन का रोबारी के पास परियावरन का अनोसी है ही नहीं। जी हां हम बात कर रहे हैं यूपी के बुंदेल खंड की जिसका नाम जहन में आते ही गरीबी का असली चेहरा नजर आता है, लेकिन यह है सिक्के का एक पहलो, सिक्के का दूसरा पहलो इससे एकदम अलग है, आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, बुंदेल खंड बन ग नदियों में भारी भर कम मशीनों से यह माफिया मौरम और बालू पर डखेती डाल रहे हैं, एक दो या सो नहीं रोजाना हजारों पर, एक दो नहीं कई करोड के डखेती, सिर्फ मिटी के नहीं राजसो के भी डखेती है, यह सब काम मैने दुमानी लगेगा, और उसके बा मौरम से लदे इन ट्रकों की कतारें, नदियों में खनन की ये नजारें, सडकों पर मौरम बालू लात कर दोलते सैक्रो ट्रक, वो भी तब जबकि यूपी में एक भी पट्टा धारक के पास परियावरण की एनोसी है ही नहीं, असल में पहले पांच एकड से उपर के पट् और शुरू हो गया अवैद खनन का खेड, माफिया इसकदर हवी है कि वो दूसरे किसानों के खेटों में भी सर्याम डखेती डाल रहे हैं अब देखिये नजारा रात में अवैद खनन का, पिछले दिनों बांदा की खदानों पर डीम शीतल वर्मा ने आधी रात चापा मार कर दो सो ट्रक और तमाम खनन मशीने जब्द की हम लोगों ने देखा कि ये मटाउंद वाले रास्ते से काफी सारे ओवर्लोड़िट ट्रक निकल रहे हैं तो कप्तान साब ने कहा कि एक बार हम लोग चल के स्थाल को देख लें जहां से ये ट्रक भरे जा रहे हैं तो पाया गया कि नदी पे दो तीन अवैद पुल बना लिए गए हैं और इससे नदी का रास्ता भी रुक रहा है तो हम लोग यही कोशिश कर रहे हैं कि जितने अवैद ट्रक पकड़े गए हैं इनके उपर कारेवाई खीज़े सचाई तो यह है कि इन खनन माफियाओं के दोसों से ज्यादा ट्रक जो जब्द किये गए थे वो छोड़े जा चुके हैं जो मुकदमे थे उन पर आज तक कोई कारवाई ही नहीं हुई सब के सब चुप हैं क्या प्रशासन क्या शासन पर खदाने फिर चालू हो चुकी हैं और यह सबूत है माफियाओं की मजबूत पकड़का और गवा है सुप्रीम कोर्ट के आदेश तार तार करने का नदियों के डकैतों ने साबित कर दिया है कि बुंदेल खन कर्ज से कसमसाते किसानों की कबरगा नहीं बलकि सोने की खान है खुलेयाम लूट जारी है लेकिन ना माफियाओं को सरकार की चिंता है ना अफसरानों को सुप्रीम कोर्ट की फिक्र शायद इन पर शिकंजा कसने वाला कोई नहीं है क्योंकि महकमों की अंदेखी ने इनके हाथों में थमा दिया है लूट का लाइसेंस बाना में आलोक निकम और अखलेश रस्तोगी के साथ मनोज राजंतर पार्टी लखनव आईबियन सेवन और खरन के सखेल में समूचे सूबे में बालू और मौरम के साथ गिट्टी की कीमतों में भी आग लगा दी है चार महीने की भीतर बालू मौरम और गिट्टी की कीमतें तीन से चार गुना तक बढ़ गई है सरकारी और गैर सरकारी काम भी या तो रुख गए हैं और या फिर धी में पड़ गए हैं और कंस्ट्रक्शन माटीरियल की किमतें आसमान चूने लगी है सबजी महंगी, दाल और चीनी महंगा, पिट्रोल डीजल पर तो महंगाई की मार हैं ही बहाना बना कर सप्लायर तीन गुनी तक कीमते वसूल रहे हैं क्योंकि अवायद खनन पर आमादा माफिया इन्हें मोटी कीमतों पर बेच रहे हैं ऐसे में काम ठप है, खुद खनन विभाग को कीमतों में अगले तीन महिने तक कमी आती नहीं दिखाई पड़ रही ऐसे में असर तो पढ़ना ही है महिने के अंदर हमारी इसी दिया बिलकुर नारम हो जाएंगी और बलकि जो पहले रेट था उससे भी कम रेट पर लोगों को मिलना प्राणन पर जाएगा 12 बंकी, सहारनपुर, बांदा, चित्रकूट, जालाउन, जहासी, सोनभद्र, मिर्जापूर, महोबा और ललिटपूर जैसे एक दरजन से ज़्यादा इलाकों में ये अवायद खनन जारी है सोनभद्र में तो अवायद खनन के चलते कई मजदूर दब तक गय थे मुके मंत्रिय खलेश यादव, जो खुद खनन मंत्री भी है, वो भी मान रहे हैं इस कमी को परशाद वो नवाकित हैं, अब सरों के अंदेखी के खेल से देखी, ये सवाल आपने सही उठाया है, कि गिट्टी उपलग्द नहीं है उसके दोसी नहीं, अगर स्वानवद बगरा में बंध है, तो सेंट्रल की एक विभाग है, उसके मादम से अनुसी चीए अभी सस्ट तो यह है कि परयावरान की अनुसी की जो मियाद है, वो 400 दिनों से उपर की है और इन 400 दिनों के पहले एनुसी किसी भी हालत में मिल ही नहीं सकती, खुद प्रिशासन इसमें मुगायना और जन सुरुआई करने से लगातार कत्रा रहा है यही वज़ा है कि एनुसी के बिनाही खनन या यू कहा जाए कि अवायद खनन जारी है सरकार ने इटेंडरिंग की भी यूजना लागू की है शायद पारदाशी व्यवस्था का नारा बुलंद करने के लिए लेकिन इस नारे की सच्चाई सरयाम खनन की लूट बया कर रही है मुखमंत्री जी आप उतरप्रदेश के खनन मंत्री भी है और आपके अफसरान आपकी आखें है लेकिन ये अफसरान आपको शायद सच्चाई बया नहीं कर रहे ये नहीं चाहते कि इस लूट की तरफ आप नजर भी डाले लेकिन सच तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि आप सब देखें आपको वोट देने वाली जनता चाहती है कि आप सब देखें और खासकर परियावरान चाहता है कि आप इस लूट को जरूर देखें मनोज राजन तरपाथी लखनव आईबियन सेवन और इस खबर पर और विस्तास जानकारी देने के लिए हमारे सही होगी मनोज राजन तरपाथी इस वक्त हमासा जुड़ गए है मनोज खोले आम ये लूट जारी है लेकिन फिर ऐसी क्या मजबूरी है सब कुछ दिखाई दे रहा है क्यों नहीं कोई स्टेप उठाय जा रहा है इनके खिलाफ इक बहुत अंदर की जानकारी आपको देता हूँ कि जो उपर के अफसरान है यानि मैं लखनव से लेके और बुंदेल खंड तक की बात करता हूँ उपर के अफसरान एक इशारा करते हैं वहाँ के डियम को ये बताते हैं कि आप फला आदमी को रोकेंगे नहीं इन अफसरानों का एक कौकस है जो ही पूरी तरीके से इस अवायत खंड को हरी जंडी दे चुका है लेकिन मुक्मंत्री के पास कम से कम खुद अपने पास दो दर्जन से ज़्यादा महक में है वो तमाम सारी चीजें सिर्फ अफसरानों की रिपोर्ट पर देखते हैं उनको ये मालूम नहीं पड़ देने दिया जा रहा है कि किस तरीके से ख़दानों की लूट चल लई है अवायत खंड चल लई है अगर सुप्रीम कोड ने जवाब तलब कर दिया तो जवाब देना मुश्किल हो जाएगा लेकिन इन खंड माफियाओं और अफसरानों का जो ये कौकस है इसको हरी जंडी दिये हुए है और खुले आम लूट चल लई है चाहे वो सोन भद्र हो आम जंता के लिए बड़ी विडंबना की बात है कि सत्ता बदल जाती है लेकिन वो चेहरे वो दबंग चेहरे वो माफिया वो कारोबारी वो जो होते हैं वो कभी बदलते नहीं है उनकी सत्ता से हमेशा एक साठ गाट सी हो जाती है और उसका पुल बनते हैं ये अफसरान यही वज़ा है कि पिछली सरकार के उन्हीं के रिष्टेदार फिर ये खनन कर रहे है जो पिछली सरकार में जुले थे वो इस सरकार में भी जुले है और ये खनन का खेल उस सत्ता में भी जारी था और इस सत्ता में भी जारी है बस अब इस बात का इंतजार है कि शायद खनन मंत्री यानि मुख मंत्री कोई कारवाई करे विलाल शुक्री आमनो जिस से थमाम जानकारी के लिए आखका